ओम शांति। तीन सौ सैंतालीस दिन के ईश्वरी वरदान में आप सबका स्वागत है। आज परमपिता परमात्मा हमें और नई बातें सिखाते हैं कि हम ब्रह्मा बाप समान कैसे बने, एडम के जैसे कैसे बने। तो देखिए आज बाबा कहते हैं इस वरदान में, बाबा कहते हैं अपने श्रेष्ठ कर्म रूपी दर्पण द्वारा, दर्पण में तो देखते हैं हम अपना चेहरा, लेकिन परमात्मा कहते हैं अपने कर्मों के दर्पण को भी देखो। और वो दर्पण कहाँ है? वो हमारे मन की ही आँखों में है। जो जो हमने कर्म किए हैं वो चित्र है और वो गुप्त है, हमारे मन को पता है। तो अपने श्रेष्ठ कर्म रूपी दर्पण द्वारा ब्रह्मा बाप के <clears throat> कर्म दिखलाने वाले बाप समान भव। विस्तार में चलते हैं। एक एक ब्राह्मण आत्मा, श्रेष्ठ आत्मा, हर कर्म में ब्रह्मा बाप के कर्म को का दर्पण हो। तो ब्रह्मा से ही ब्राह्मण आया है वर्ड। तो एक एक ब्राह्मण आत्मा, श्रेष्ठ आत्मा, हर कर्म में ब्रह्मा बाप के कर्म का दर्पण हो। ब्रह्मा बाप के कर्म आपके कर्म के दर्पण में दिखाई दे। तो जो ब्रह्मा बाबा ने या एडम ने जो किए थे कर्म, उनके अनुसार ही हमारे जो कर्म हो, तो जाकर के परमात्मा कहते हैं आप ब्रह्मा बाप के समान होंगे और औरों को भी ब्रह्मा बाप के समान आपके कर्म दिखाई देंगे। जो बच्चे इतना अटेंशन रखकर हर कर्म करते हैं, उनका बोलना, चलना, उठना, बैठना, बोलना किसके समान? ब्रह्मा बाबा समान। चलना भी ब्रह्मा बाबा समान, उठना बैठना भी ब्रह्मा बाबा समान। वो स्ट्रेस में, हबड़ तबड़ में, अकारणे कुछ भी करते नहीं है। सब ब्रह्मा बाप के समान होगा। हर कर्म वरदान योग्य होगा, है ना। खुद भी शांत होंगे, औरों को भी शांति देंगे, खुद भी सुख में होंगे, औरों को भी सुखी बना सकेंगे। मुख से सदैव वरदान निकलते रहेंगे। वरदान सिर्फ किसी को आशीर्वाद देना या किसी की शुभकामना शुभभावना होना ही नहीं, लेकिन हर किसी को सही रास्ते पर सही दिशा दिखाना, उसको भी वरदान कहते हैं। जैसे हम हर दिन वरदान सुनते हैं तो हमारी बुद्धि को एक दिशा मिलती है। फिर साधारण कर्म में भी विशेषता दिखाई देगी। जैसे जो साधारण कर्म में ही लोग अहंकार में आ जाते हैं, ईर्ष्या में, घृणा, नफरत में आ जाते हैं, लोभ में आ जाते हैं, वहां पर हम ब्रह्मा बाप के बच्चे देखा जाए तो सब के सब ही ब्रह्मा के बच्चे हैं। ब्रह्मा मतलब एटम के बच्चे हैं, लेकिन ब्रह्मा कौन थे, कैसे थे, वो तो आप ब्रह्मा कुमारी में आके सीख पाएंगे, उनके जैसे कैसे बनना है। तो परमात्मा कहते हैं फिर क्या होगा कि आप हर कर्म जो करोगे वो साधारण कर्म तो दिखेगा, लेकिन उसके अंदर आपकी विशेषता दिखाई देगी। आप कितने तहजीब से, कितने प्रेम से, कितने आनंद से, बिना किसी संकोच के, बिना तंग हुए, बिना परेशान हुए जब आप कर्म करेंगे तो और लोग जो सिचुएशन में परेशान आते हैं वो आपको देख करके बोलेंगे ये कैसे कर लिया इन्होंने। तो वो सब कुछ हम क्या कर रहे हैं, ब्रह्मा बाबा को कॉपी कर रहे हैं। तो यह सर्टिफिकेट लो तब कहेंगे बाप समान। तो सर्टिफिकेट किससे मिलेगा? औरों से मिलेगा।
तो परमात्मा कहते हैं कि एक सर्टिफिकेट तो मुझसे मिलेगा, दूसरा सर्टिफिकेट आपको अपने आप को देना है और तीसरा सर्टिफिकेट लोग आपको देंगे। वो कब देंगे? जब आप लोगों को शांति, सुख, प्रेम, आनंद, सुख, शांति और खुशियाँ दे पाओगे, तब जाकर के और लोग आपको ये सर्टिफिकेट देंगे। नहीं तो उनसे अगर सर्टिफिकेट नहीं मिला तो फिर सिर्फ़ दो सर्टिफिकेट के साथ में आप पार नहीं हो पाओगे। तो ये सर्टिफिकेट्स क्या हैं, इनको कैसे पाए जाए, ये कोई फ़िज़िकल सर्टिफिकेट्स नहीं है जो कि लिखित दिए जाएँगे, ये आपके मन के अंदर होंगे, आपको आभास होगा इनका, आपको इसकी फीलिंग्स होंगी। तो ये सर्टिफिकेट कैसे पाते हैं, इसके लिए आपको ब्रह्मा कुमारी गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में जाकर के इसके बारे में सीखना पड़ेगा। इसके साथ में ओम शांति।